वेलकम है सभी का। आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। विज्ञान NCERT कक्षा सात, पादपों में पोषण, ये अपना चैप्टर हमने पिछली क्लास में शुरू किया था। आज हम उसके आगे का जो पार्ट है उसको लाइन टू लाइन पढ़ेंगे और विस्तार से पढ़ेंगे। हर छोटी से छोटी बात की हम यहाँ व्याख्या करेंगे। तो जो विद्यार्थी पहली बार इस चैनल पर आए हैं वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और जो बेल आइकन है उसको अवश्य ही दबाएंगे ताकि जो वीडियो आए वो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे और अपने प्यारे प्यारे साथियों को, अपने प्यारे प्यारे दोस्तों को शेयर भी ज़रूर करेंगे। तो आइए हम पढ़ते हैं NCERT विज्ञान कक्षा सात, पहला चैप्टर, नाम है पादपों में पोषण। पिछली क्लास में हमने इसको पढ़ लिया था कि जो फोटोसिंथेसिस है यानी कि जो प्रकाश संश्लेषण है उसकी जो अभिक्रिया होती है वो किस प्रकार की होती है। तो विद्यार्थियों, जो फोटोसिंथेसिस होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलते हैं। किसकी उपस्थिति में मिलते हैं? सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में। जब कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलते हैं तो कार्बोहाइड्रेट यानी कि शर्करा का निर्माण होता है और ऑक्सीजन वहां पर रिलीज होती है। इसको हम एक रिएक्शन से इस प्रकार से दर्शा सकते हैं। ये फोटोसिंथेसिस की यानी कि प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया है, ठीक है। और सभी जीवों के लिए सूर्य जो है वो ऊर्जा का एक चरम स्रोत होता है, एक बहुत बड़ा स्रोत होता है। नेक्स्ट टॉपिक, आज का पहला टॉपिक हम बात करते हैं खाद्य फैक्ट्री। खाद्य फैक्ट्री क्या होती है, ठीक है। देखिए विद्यार्थियों, केवल पादप ही ऐसे जीव होते हैं जो जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज की सहायता से अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। पादप, ठीक है, पादप मतलब जीव, ठीक है। पादप एक प्रकार का जीव है, सजीव है वो, ठीक है, क्योंकि वो श्वास लेते हैं। और पादप ही ऐसे जीव हैं जो जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज की सहायता से क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं, ठीक है। और ये सभी जो पदार्थ होते हैं, सभी पदार्थ मतलब, सभी पदार्थ का मतलब विद्यार्थियों जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज, ये तीनों जो पदार्थ होते हैं वो पादपों के परिवेश में होते हैं। परिवेश मतलब जहां पर एक पादप है उसके चारों ओर का जो वातावरण है उसको हम क्या कहते हैं, परिवेश कहते हैं, ठीक है। क्योंकि जो पदार्थ, खाद्य पदार्थों का संश्लेषण उनकी पत्तियों में होती है, ठीक है ना, कि ये जो खाद्य पदार्थ होते हैं जैसे जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज से जो मिलकर बनते हैं खाद्य पदार्थ, इन खाद्य पदार्थों का जो संश्लेषण होता है वो कहाँ पर होता है? पत्तियों में, पादपों की पत्तियों में होता है। खाद्य पदार्थ किससे मिलकर बने होते हैं? जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिज से। इन खाद्य पदार्थों का संश्लेषण कहाँ पर, ये कहाँ पर मिलते हैं और खाद्य पदार्थ बनाते हैं? पत्तियों में। ठीक है, तो इन पत्तियों को ही हम क्या कहते हैं? खाद्य फैक्ट्री कहते हैं। तो एक पादप की जो पत्तियां होती है विद्यार्थियों, ठीक है ना, एक पादप की जो पत्तियां होती है इसके अंदर क्या क्या होगा? इसके अंदर जल और कार्बन डाइऑक्साइड और मिनरल्स यानी कि खनिज, ये सभी मिलकर क्या बनाते हैं? इसके अंदर खाद्य पदार्थ बनाते हैं। ठीक है, ये खाद्य पदार्थ कहाँ बने, इनका संश्लेषण कहाँ हुआ? पत्तियों में हुआ। इस कारण से पत्तियों को, पत्तियों को, पादप की पत्तियों को साथियों विद्यार्थियों क्या कहा जाता है? खाद्य फैक्ट्री कहा जाता है। ठीक है, तो सभी विद्यार्थी इस बात का ध्यान रखेंगे कि जो खाद्य फैक्ट्री है वो कौन है? पत्तियां हैं। किसी पादप की पत्तियों को ही हम खाद्य फैक्ट्री कहते हैं, क्योंकि पादप की पत्तियों में भोजन का निर्माण होता है, खाद्य पदार्थों का निर्माण होता है, इसलिए पादप की पत्तियां क्या कहलाती है? खाद्य फैक्ट्री कहलाती है। और ये जो भोजन, ये जो खाद्य पदार्थ पत्तियों में बनते हैं, किससे बनते हैं? ये बनते हैं जल से, कार्बन डाइऑक्साइड से और साथ में मिनरल्स यानी कि खनिज लवण से। आगे बढ़ते हैं साथियों, हम नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं अब, और आगे हम बात करते हैं रंध्र। रंध्र क्या होते हैं विद्यार्थियों, इसकी हम चर्चा अब करेंगे। विद्यार्थियों देखिए, पौधे की जो पत्तियां होती है, ठीक है, पौधे की पत्तियों में एक सेल होती है जिसे एपिडर्मिस सेल कहते हैं। पौधे की पत्तियों में एक कोशिका होती है जिसको हम क्या कहते हैं? एपिडर्मिस। ये कोशिका कहाँ पर होती है? पौधे की पत्तियों में, यानी कि पादप की खाद्य फैक्ट्री में। ठीक है, पादप की खाद्य फैक्ट्री कौन है? कौन है विद्यार्थियों? वो है पत्तियां। क्योंकि भोजन का जो निर्माण है, पादपों का जो भोजन है वो कहाँ बनता है? फैक्ट्रियों में बनता है। कौन सी? खाद्य फैक्ट्री में। और वो कौन है? वो है पत्तियां। ठीक है, एपिडर्मिस कोशिका ये पत्तियों में होती है। ठीक है, इनके ऊपर छोटे छोटे छिद्र होते हैं। ठीक है, इस प्रकार से देखिए, इस चित्र में देखिए, ध्यान से देखेंगे सभी विद्यार्थी, इसमें जैसे ये है, यहां पर ये एक छोटा सा छिद्र है एक पत्ती के ऊपर, ये छिद्र यहां पर दर्शाए गए हैं, सभी विद्यार्थी इनको देख पा रहे होंगे कि इन पत्तियों पर यहां पर छोटे छोटे छिद्र हैं। और ये छिद्र कहाँ होते हैं? पत्तियों के अंदर जो एपिडर्मिस कोशिका होती है उसके ऊपर ये छिद्र होते हैं। इन्हीं छिद्रों को रंध्र कहा जाता है।
ठीक है। और ये जो छिद्र होते हैं इनके चारों ओर रक्षक कोशिकाएं होती है, एक जोड़ी मतलब दो रक्षक कोशिकाएं इनके चारों ओर होती है। इनके चारों ओर यहां पर कौन होगा, रक्षक कोशिकाएं होगी। इन रंध्रों की एक प्रकार से वो क्या करती है, रक्षा करती है, इसलिए इनको क्या कहते हैं, रक्षक कोशिकाएं कहते हैं। ठीक है, रंध्र तीक्ष्णता रक्षक कोशिकाओं के अनुसार खुलते और बंद होते हैं। ठीक है, ये जो रंध्र होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, ये रक्षक कोशिकाओं के अनुसार ही खुलते और बंद होते हैं और इनको एक माइक्रोस्कोप की सहायता से देखा जा सकता है। इनको किससे देख सकते हैं हम, माइक्रोस्कोप यानी कि सूक्ष्मदर्शी की सहायता से इन रंध्रों को, छोटे छोटे छिद्रों को हम देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, रंध्र तनों या कुछ पौधों के अन्य भागों पर भी पाए जाते हैं। रंध्र जो होते हैं, छोटे छोटे छिद्र जो होते हैं, ये यहां पर देख पा रहे हैं सभी, ये सभी क्या है, ये रंध्र है। ये केवल पत्तियों में हो ऐसा नहीं है, ठीक है, ये पौधे के तनों में, स्टेम में और कुछ अन्य भागों में भी रंध्र हो सकते हैं। प्रकाश संश्लेषण और गैसीय विनिमय। प्रकाश संश्लेषण तो समझ गए होंगे कि पौधे जो है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलाकर क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। ये जो प्रक्रिया है इसको फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण और गैसीय विनिमय, यहां पर एक शब्द आ रहा है विद्यार्थियों, गैसीय विनिमय, इसका मतलब है गैस का आदान प्रदान। मतलब पौधे पादप क्या करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को वो एक्सेप्ट करते हैं, ग्रहण करते हैं, इनहेल करते हैं, अंदर लेते हैं। इसको हम कहते हैं गैसीय एक्सचेंज, विनिमय कहते हैं, आदान प्रदान कहते हैं। तो गैसीय विनिमय जब होता है या फोटोसिंथेसिस जब होता है, तब ये जो रंध्र होते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, ये खुलते हैं और बंद होते हैं, ठीक है। और इसके दौरान वो जो वाष्पोत्सर्जन होता है, वाष्पोत्सर्जन की जो रेट होती है उसको कंट्रोल करते हैं। रंध्र खुलेंगे बंद होंगे गैसीय एक्सचेंज के दौरान और फोटोसिंथेसिस के दौरान, और वाष्पोत्सर्जन की जो रेट होती है उसको क्या करते हैं, क्या करते हैं ये उसको कंट्रोल करते हैं, ठीक है। पत्तियों की स्तनों पर छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिससे गैसों का आदान प्रदान होता है और इनको हम क्या कहते हैं, रंध्र कहते हैं। ये हम पढ़ चुके हैं कि छोटे छोटे छिद्र होते हैं, इन्हीं के माध्यम से गैसों का आदान प्रदान होता है। पादप ऑक्सीजन को छोड़ते हैं और CO2 को इनहेल करते हैं, अंदर लेते हैं, ठीक है विद्यार्थियों। ये बात जो है वो सभी को समझ में आ गई होगी बहुत अच्छे से। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पेज की ओर चलते हैं। किसी भी विद्यार्थी को कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई बात समझ में नहीं आई तो वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। आगे देखिए, अब अब बात करते हैं हम क्लोरोफिल की, ठीक है। देखिए पत्तियों में एक हरा रंग होता है, हरा वर्णक होता है, पत्तियों में हरा वर्णक होता है। और पत्तियों का जो रंग है हरा, पत्तियों का हरा रंग ये किसके कारण होता है? ये होता है क्लोरोफिल के कारण, जिसको पर्णहरित भी कहा जाता है। क्लोरोफिल यानी कि पर्णहरित। पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है जिसे क्या कहते हैं? क्लोरोफिल कहते हैं, या इसको पर्णहरित भी कहते हैं। पत्तियों का हरा रंग, पत्तियों का हरा रंग जो है वो किसके कारण होता है? क्लोरोफिल के कारण होता है। अब हम बात करते हैं खाद्य संश्लेषण की। देखिए, हरे पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना खाद्य स्वयं संश्लेषित करते हैं। कि जो पादप होते हैं, पौधे होते हैं, वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान अपना भोजन खुद ही तैयार करते हैं। ठीक है, हरे पादप क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, जल और खनिज जैसे जो रासायनिक पदार्थ होते हैं उनका उपयोग खाद्य संश्लेषण, मतलब खाद्य संश्लेषण मतलब भोजन का निर्माण, खाद्य पदार्थों के निर्माण के लिए करते हैं। तो खाद्य संश्लेषण मतलब भोजन का निर्माण। भोजन पादप कैसे बनाएंगे? खुद बनाएंगे, पर कैसे बनाएंगे? कार्बन डाइऑक्साइड, जल और मिनरल्स की सहायता से बनाएंगे। शैवाल, नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ते हैं, शैवाल क्या होता है। देखिए विद्यार्थियों, जो तालाब होते हैं जहां पर लंबे समय तक पानी इकट्ठा होता है, या कोई दीवार आपने देखी होगी कि उस पर, जिस पर एक हरे रंग का पदार्थ जो है वो बना हुआ होता है, हरा हरा कुछ जम जाता है, एक पदार्थ होता है। ठीक है, दीवारों पर हो सकता है ये, जो दीवारें गीली रहती है, जिनमें सीलन रहती है, नमी रहती है लंबे समय तक, या तालाब हो, ठीक है, या फिर ऐसा कोई जलाशय हो जहां पर पानी लंबे समय तक ठहरा हुआ हो। ठीक है, तो यहां पर एक हरे रंग का जो पदार्थ है वो आपने देखा होगा। ठीक है, और ये जो हरे रंग का पदार्थ होता है इसी को क्या कहते हैं? शैवाल कहते हैं। इसी को एल्गी, अंग्रेजी में क्या कहते हैं? एल्गी, और इसको काई भी कहा जाता है। ठीक है, एल्गी भी इसको कहते हैं और इसको क्या कहते हैं? काई भी कहते हैं। ये जैसे एक तालाब में देख रहे हो आप, यहाँ पानी इकट्ठा है, तो ये जो हरे रंग का पदार्थ है इसको हम क्या कहते हैं? काई कहते हैं, या शैवाल इसको कहा जाता है, काई या शैवाल इसको कहते हैं। ठीक है, एक्चुअल में ये शैवाल क्या है? ये भी एक प्रकार के पादप हैं, कुछ जीवों की वृद्धि के कारण बनते हैं जिन्हें शैवाल कहते हैं। ठीक है, एक्चुअल में शैवाल क्या होते हैं, काई क्या होती है, ये भी एक प्रकार के पादप ही होते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं राइजोबियम की। राइजोबियम क्या है, इसकी हम चर्चा करेंगे। ठीक है, राइजोबियम जो है वो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को विलेय पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं। ये क्या करते हैं? राइजोबियम जो है वायुमंडलीय नाइट्रोजन को विलेय पदार्थों में बदल देते हैं। ठीक है, फलीदार पौधों की जड़ों में जो ग्रंथिकाओं में राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है। जो फलीदार पौधे होते हैं उनकी जड़ों में राइजो, राइजोबियम नामक एक जीवाणु पाया जाता है, जो क्या करता है, ध्यान से सुनेंगे। राइजोबियम का काम क्या होता है कि वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है और फसल की जो पैदावार होती है उसको बढ़ाने में सहायक होता है। ठीक है, फलीदार जो पौधे होते हैं, फलीदार फलीदार पौधों की जड़ों में एक जीवाणु होता है, ठीक है, एक बैक्टीरिया होता है, और वो क्या करता है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करता है। ठीक है, इसी को हम क्या कहते हैं, राइजोबियम कहते हैं। तो राइजोबियम जो है वो सभी विद्यार्थियों को समझ में आ गया होगा कि ये फलीदार पौधों की जड़ों में पाया जाता है, एक जीवाणु होता है, और जो वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन है उसके स्थिरीकरण का कार्य जो है वो राइजोबियम के द्वारा किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों हम। देखिए राइजोबियम जो है वो दलहनी फसलों में प्रयोग होने वाला एक जीव जैव उर्वरक है, मतलब ये एक फर्टिलाइजर की तरह काम करता है। ठीक है ना, राइजोबियम जीवाणु जो होता है वो क्या करता है, एक फर्टिलाइजर, एक उर्वरक की तरह व्यवहार करता है, क्योंकि इसकी सहायता से फसल का जो उत्पादन है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ठीक है, और ये चना, मटर, मूंग, सेम तथा अन्य फलीदार पादपों की जड़ों में रहते हैं। ठीक है, और इनकी सहायता से ही पादपों को, फसलों को नाइट्रोजन की क्या होती है, आपूर्ति होती है। तो पादप या जो पेड़ होते हैं, फसल होती है, उसको नाइट्रोजन की आपूर्ति करने का जो कार्य है वो कौन करता है, राइजोबियम ही करते हैं। राइजोबियम जो जीवाणु हैं वो क्या करते हैं, फसलों को जो आवश्यक नाइट्रोजन है वो उपलब्ध करवाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण का महत्व, फोटोसिंथेसिस की क्या इंपॉर्टेंस है, ये हम बात नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। तो इसके अंदर कुछ पॉइंट्स हैं जिनको हमें ध्यान रखना है कि प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस जो है सभी जीवों के लिए भोजन का मुख्य स्रोत होता है। कि जो सभी पादप होते हैं वो अपना जो भोजन है वो किसके माध्यम से बनाते हैं, फोटोसिंथेसिस के माध्यम से बनाते हैं। ठीक है, जीव जो होते हैं वो प्रत्यक्ष या परोक्ष, यानी कि प्रत्यक्ष और परोक्ष दोनों ही रूप से जो प्रकाश संश्लेषण होता है उस पर ही निर्भर होते हैं, उसी की सहायता से वो क्या करते हैं, अपना भोजन बनाते हैं। ठीक है, हम हैं, इंसान हैं या अन्य जीव हैं, श्वास के क्रम में क्या करते हैं हम, जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको रिलीज करते हैं। सभी जो जीव होते हैं, चाहे मनुष्य हो या अन्य जीव हो, वो जब श्वसन की क्रिया होती है तो उस दौरान कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं, छोड़ते हैं, रिलीज करते हैं। और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो इंसानों के लिए, जीवों के लिए एक हानिकारक गैस होती है। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण में क्या होगा कि पौधे इस कार्बन डाइऑक्साइड का क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं, अवशोषण करते हैं, ऐसा बोल सकते हैं हम। क्योंकि मनुष्य और जीव तो क्या करते हैं, CO2 को रिलीज करते हैं और ये हानिकारक है। परंतु फोटोसिंथेसिस के दौरान, प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या होगा कि पौधे या जो पेड़ हैं वो इस CO2 को ग्रहण करते हैं, अवशोषण करते हैं, और पौधे जो है ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। इसी ऑक्सीजन को हम प्राण वायु भी कहते हैं। प्राण वायु ऑक्सीजन जो है वो फोटो फोटोसिंथेसिस के दौरान पौधे रिलीज करते हैं। ये बात आगे होगी सभी विद्यार्थियों को समझ में कि हम तथा अन्य जीव जो हैं वो क्या करते हैं, श्वसन की प्रक्रिया के दौरान CO2 को छोड़ते हैं और CO2 एक हानिकारक गैस है। अब ये जो हमने CO2 को रिलीज किया है, उन उस CO2 को पादप या पौधे जो हैं वो प्रकाश संश्लेषण के दौरान अवशोषित करते हैं, ग्रहण करते हैं। CO2 को पादप ग्रहण कर लेंगे और प्राण वायु जो है, ऑक्सीजन जो है, उसको क्या कर देंगे, वो रिलीज कर देंगे। और ऑक्सीजन हमें श्वसन में बहुत आवश्यक होती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं कई हरे रंग विहीन पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया। कि कुछ आपने जो पत्तियां हैं वो इस प्रकार से देखी होगी कि जिनका रंग हरा नहीं होता, ठीक है ना। कुछ पत्तियों को अपने दैनिक जीवन में अपने आसपास इस प्रकार से जरूर देखा होगा कि जिनका कलर जो है वो हरा नहीं है, तो उनमें फिर प्रकाश संश्लेषण होगा या नहीं होगा, इसकी चर्चा अब हम इस टॉपिक में करेंगे। ठीक है, कि जो हरे रंग विहीन, जिनमें हरा रंग नहीं है, उनमें फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण जो है वो किस प्रकार से होता है। देखिए, पादपों की पत्तियां कई रंगों की होती है, केवल हरे रंग की नहीं होती। जैसे इस चित्र में ये दर्शाया है कि ये येलो है, ये पर्पल है, ठीक है, और ये पिंक है, ठीक है। इस प्रकार से भिन्न भिन्न रंगों की जो लीव्स है, यहाँ पर पत्तियां हैं, उनको यहाँ पर दर्शाया गया है। ठीक है, कई अन्य रंगों की पत्तियों में भी क्लोरोफिल होता है, ध्यान रखेंगे। रंग हरा नहीं है परंतु इनमें भी कौन है, क्लोरोफिल पर्णहरित होता है। परंतु इन पत्तियों में जो रंग है, कौन सा रंग, जैसे किसी पत्ती में लाल रंग हो या भूरा रंग हो या अन्य कोई रंग हो, वो रंग क्लोरोफिल के हरे रंग को क्या कर लेता है, ढक लेता है। मतलब जैसे इस पत्ती का जो रंग है वो पर्पल है, तो इसके पर्पल ने, इसके बैंगनी रंग ने क्या किया है, बैंगनी रंग ने क्लोरोफिल के हरे रंग को, क्लोरोफिल के हरे रंग को ढक लिया है। हरे रंग को क्या कर दिया है? ढक दिया है। ठीक है, इस कारण अब हरा रंग हमें नहीं दिखाई देगा। ठीक है, परंतु इन पत्तियों में फोटोसिंथेसिस जो है, प्रकाश संश्लेषण जो है, वो क्रिया जरूर होती है, क्योंकि पौधे अपना भोजन कैसे बनाते हैं? फोटोसिंथेसिस से ही बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण से ही बनाते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि जो एल्गी होती है, शैवाल जो होते हैं, शैवाल में फोटोसिंथेसिस कैसे होता है, क्योंकि शैवाल एल्गी भी क्या है, एक प्रकार का पादप है। ठीक है, शैवाल काई हरे रंग का पादप होता है। शैवाल प्राय तालाब तथा अन्य रुके हुए जल में पाया जाता है। घर के वैसे जगहों जहां पर हर समय पानी गिरता है तथा नाले के मुहाने, छत या बालकनी में नाले आदि के पास भी शैवाल जन्म ले लेता है। ये शैवाल जहां पर हो सकता है वो कुछ नाम दिए गए हैं। कहने का मतलब जहां नमी होती है, हर समय जहां पर पानी एकत्रित रहता है, वहां पर शैवाल पादप जो है वो जन्म ले लेते हैं। ठीक है, शैवाल को घरों तथा तालाबों में आसानी से देखा जा सकता है। शैवाल फिसलन भरा होता है, सभी विद्यार्थी ध्यान रखेंगे, इसमें एक चिकनाई होती है, अगर हम अपना पांव इसके ऊपर रखते हैं तो हम फिसल सकते हैं, और असावधानी अगर रखेंगे शैवाल पर हम चलेंगे तो हम फिसल कर गिर भी सकते हैं। शैवाल को काई भी कहते हैं और अंग्रेजी में इसका जो नाम है वो एल्गी होता है। ठीक है, अब देखिए शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है, शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है, इस कारण इसमें फोटोसिंथेसिस भी होता है। ध्यान रखेंगे, शैवाल में क्लोरोफिल पाया जाता है, इस कारण इसमें क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस भी होता है। ठीक है, सभी विद्यार्थी ध्यान रखेंगे कि जो एल्गी होती है उसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, इस कारण एल्गी में, एल्गी में भी क्या होता है, फोटोसिंथेसिस होता है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, पादपों में कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त अन्य खाद्यों का संश्लेषण। कि पादप जो होते हैं, अभी हमने चर्चा की थी और जो प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया थी उसको पढ़ा था कि कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलते हैं सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में, क्या बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन रिलीव करते हैं। तो पादपों में कार्बोहाइड्रेट के अतिरिक्त जो अन्य खाद्य हैं उनका संश्लेषण, उनका निर्माण कैसे होता है। देखिए, प्रकाश संश्लेषण के, प्रकाश संश्लेषण का जो प्रोसेस होता है, प्रक्रिया होती है, उसमें पादप कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। कार्बोहाइड्रेट एक कार्बनिक पदार्थ है। कार्बोहाइड्रेट क्या है? कार्बोहाइड्रेट कह दो या शर्करा कह दो, ये एक कार्बनिक पदार्थ होता है। इसके अंदर तीन कंटेंट होते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन।
ठीक है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एक अलग निश्चित अनुपात में मिलकर कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं और इनका उपयोग भोजन के अन्य घटक प्रोटीन और वसा बनाने में भी किया जाता है। ठीक है, इनका जो उपयोग है, इनका उपयोग इसका कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इससे केवल कार्बोहाइड्रेट नहीं बनता, इससे प्रोटीन भी बनता है, सभी विद्यार्थी ध्यान रखेंगे। और इससे फैट यानी वसा भी इसी से बनती है। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से ही प्रोटीन बनता है, वसा बनती है और कार्बोहाइड्रेट बनते हैं। लेकिन प्रोटीन जो है इसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा एक और पदार्थ है जिसे नाइट्रोजन कहते हैं, इसकी भी आवश्यकता होती है। प्रोटीन में नाइट्रोजन भी होती है, ठीक है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट में नाइट्रोजन नहीं होती। नाइट्रोजन हवा में पर्याप्त मात्रा में होता है, अपने चारों ओर जो वायुमंडल है इस वायु में कौन है? नाइट्रोजन है। लेकिन पादप जो है वो क्या करते हैं, हवा से नाइट्रोजन नहीं लेते हैं। पादप हवा से नाइट्रोजन नहीं लेते हैं, ध्यान रखेंगे। देखिए पादप जो है वो वो क्या करते हैं, पादपों को चाहिए भोजन, खाद्य पदार्थ चाहिए, ठीक है, और वो कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। कार्बोहाइड्रेट में कौन होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये कार्बनिक पदार्थ है। अब कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये मिलकर प्रोटीन भी बनाते हैं और फैट यानी वसा भी बनाते हैं। परंतु प्रोटीन में एक और कंटेंट चाहिए, क्या चाहिए, किसकी आवश्यकता होती है? प्रोटीन को अगर बनाना है तो नाइट्रोजन की भी आवश्यकता होती है, यानी कि पादपों को फिर नाइट्रोजन भी चाहिए क्योंकि प्रोटीन बनाएंगे वो। अब ये जो प्रोटीन है, जो अपना वायुमंडल है, इसमें प्रोटीन, इसमें जो नाइट्रोजन है वो प्रचुर मात्रा में है, पर्याप्त मात्रा में नाइट्रोजन यहाँ पर है, परंतु पादप वायुमंडल से नाइट्रोजन नहीं लेते हैं, हवा से नाइट्रोजन का अवशोषण नहीं करते हैं, तो फिर वो कहाँ से करते हैं नाइट्रोजन का अवशोषण, कैसे प्राप्त करते हैं, इसकी चर्चा अब हम नेक्स्ट टॉपिक में अभी करते हैं। देखिए पादप तथा अन्य खनिज, पादप तथा अन्य खनिज कहाँ से नाइट्रोजन को प्राप्त करते हैं? ठीक है, वो जो नाइट्रोजन होती है वो वायुमंडल से तो प्राप्त नहीं होती, ये नाइट्रोजन मिट्टी से ही अवशोषित करते हैं। कहाँ से अवशोषित करते हैं? मिट्टी से। ध्यान रखेंगे सभी विद्यार्थी, पादप नाइट्रोजन मिट्टी से अवशोषित करते हैं। मिट्टी में कुछ विशेष तरह के बैक्टीरिया पाए जाते हैं, ठीक है ना। जैसे अभी हमने एक प्रकार के बैक्टीरिया का नाम सुना ही था, राइजोबियम। बस राइजोबियम याद रखना है सभी विद्यार्थियों को। तो मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजन को घुलनशील रूप प्रदान करते हैं। राइजोबियम जो है वो क्या करते हैं, मिट्टी में जो नाइट्रोजन होती है उसको घुलनशील रूप प्रदान करते हैं।
मिट्टी में उत्सर्जित कर देते हैं, घुलनशील बनाकर उसको मिट्टी के अंदर ही उत्सर्जित कर देते हैं। कई बार किसान भी यूरिया जो कि नाइट्रोजन देता है को खाद के रूप में मिट्टी में मिलाते हैं। और कई बार किसान क्या करते हैं, अच्छी फसल लेने के लिए उसमें यूरिया डालते हैं। यूरिया में भी क्या होती है, नाइट्रोजन होती है, ठीक है, और नाइट्रोजन से फसल का उत्पादन क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। यूरिया पौधों के लिए आवश्यक नाइट्रोजन की मात्रा को मिट्टी में बनाए रखता है। पौधों के लिए जो आवश्यक नाइट्रोजन है वो मात्रा, नाइट्रोजन की मात्रा कौन बनाए रखेगा, यूरिया बनाए रखेगा। पादप मिट्टी से जल के साथ, पादप जल लेगा मिट्टी से और जल के साथ वो नाइट्रोजन को भी अवशोषित कर लेता है। तो पादप नाइट्रोजन के साथ साथ मिट्टी से अन्य जो खनिज होते हैं वो भी अवशोषित करता है। तो पादप जो है वो क्या करते हैं, जड़ से, जमीन से जल लेते हैं, जल के साथ घुलनशील अवस्था में जो नाइट्रोजन है वो भी ले लेते हैं। घुलनशील किसने बनाया, राइजोबियम ने बनाया। इस प्रकार राइजोबियम जो है वो एक प्रकार से पौधों को नाइट्रोजन उपलब्ध करवाने का एक अच्छा जीवाणु मान सकते हैं। इसके अलावा यूरिया से भी, यूरिया के कारण भी जो ज़मीन है उसके अंदर नाइट्रोजन की आवश्यक मात्रा जो है वो बनी रहती है। तो ये था कि पौधे जो है वो नाइट्रोजन कैसे प्राप्त करते हैं। नाइट्रोजन क्यों चाहिए, प्रोटीन बनाने के लिए चाहिए, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो आज के लिए विद्यार्थियों इतना ही, कल फिर हम मिलते हैं आगे के कंटेंट्स के साथ। तब तक सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।